सुदारक लहर दखणी हिंदुस्तान विच सुदारक लहर इस तुम पहला की गुरुनानिक देव जीदे जीवन उते नजर मारी जाये ये ज़रूरी रहाएगा के इस लहर वेलवाल वीच आत मार लिए जो दखणी हिंदुस्तान विच्चों उठी ए सुधारक लेहर जो समापाके बहुत तेज हो गई एस दे मोड़ी प्रसिद फिलोसफर सुधारक शंकराचारिया आखे जा सकदे हन उनाद सब्तो बटा कार्ज डिक दे बुदतारमनू सदा लई उस दी जनम पूमी तो काट देना सी निरा दखनी हिंदोस्तान विच्चों ही बुदतारमना मुक्या सगों सारे उत्री हिंदोस्तान विच्वी ऐस दा नाम निशान ना रहा शंकरचारिया जी ने बहुत जोर ग्यान उते दिता अते ब्रह्मना नेवी उपनेश्थ दियां ही रवायतां उते चलन लई लोकानू प्रेरिया डक्टरादक्रिशन दा कहना है के आत अदवैतवाद होनकार्न भौते चानन दान देरा सी आम जनता अनपड होन करके उपनेश्थ दियां गुंजलदार कला बाजियां समझ नहीं सी रही जिसले लोड पासी के जे हिंदू तरमनू जीवित रखना है अते चल्दा फिर्दा त सदीवी तरम बढ़ाऊना है ता आम लोकां दी बोली विच तारमक दर्शन समझाऊना पवेगा इस दे नाल ही एक होर खत्रा इसलाम दा आपया इसलाम ते जी नाल वाद रहा सी अते अपनी छाप लगा रहा सी इसलाम दे सूरज ने सर्ब तो निकलन बाद हिंदूस्तान सदीफ्यों पालवी मूँ के ता तो जारती बेडे लेके अरव दे लोकी समुंदर दे पच्छमी किनारे पुझे स्टोड़िक कैंदा है ए मन्नी प्रमनी गाल है कि अरव ताजरा ने हिंदूस्तान दे पच्छमी समुंदरी किनारे कार बनाने शुरू कर दिते परसीद अखान है के वपार पिछों सरकार इस लई कुदरती गालसी के ओ नवे अरवदे लोग की नम नव जनमे इसलाम तरमदा परचार कर दे अते उना परचार शुरु किता साथे कोल बुसबूत हन जिस रहीं पता लगदा है के उना इलाक्यां विच लोग का इसलाम अपनाऊना अरंब्या मसूदी जो हिंदुस्तान विच 916 इसवी नुआया ने सिमोर आज कल दा चाल विच एक हजार तुवाद मुसल्मान देखे कई पुराने ते 9 इत्यासकार इस गालते बहुत जोर जिन्दे हन के शंकराचारिया ने जित्थे हिंदूज तरमनू बोद ते जैन तरमतों बचाउन दा बीडा चुकया उत्ते इसलाम ने रोनू रोकना वी उस दा एक मंतव सी पामे साथे कोले गल मनन लई कोई पकी गवाही नहीं पर एक ख्याल बनदा है कि उसने इस वद देता रमनू रोग पाउन लई कोई अपुराला जरूर किता होवेगा शंकर numéro चारिया दा जनम जिस अलाके विच होया एक या जान्दा है कि उस थाँ दे राजे ने इसलाम तारन कर लियाँ सी शंकराचारिया ने उस राजे नू वापस हिंदु तरम विच लेंदा इस सारी बहस विच ना पैंदे हुए एही कहना उचित है कि अजे शंकराचारिया जहोर किसे नू इतना खत्रा इसलाम तो नहीं सी इसलाम ता जे आप एक नव जनमें बाल सी पर एक गलतों इनकार ने किता जा सकेगा कि शंकराचारिया बेशक हिंदु तरम नू सुर्जीत कर गया पर आम लोका विच जजबा ना पाड़ सकया नाल ही सानू एवी पता लगदा है कि इसलाम ने शगों शंकराचारिया मगरों ताकत पकड़ी आज दा सियाना सहलानी जाहन गंथर अपनी पुस्तक एंसाइड अफरीका विच एक सवाल करके आप ही जवाब देंदा है कि अफरीका विच मुसलमान क्यों बहुती गिंटी विच हान। आम सूज दे शंके वालयां वास्ते तर्म फबदा है उस जवाब वजों लिखिया सो आम जंता दा जो वहिमा वेच फसी होई सी आते आम समी ही पकड़ दी सी उस दा इसलाम नू अपना लैना कोई हरानी दी गाल नहीं लग दी दूजे पासे वेदक तर्म गुंजला ने बहुत पेचीदगियां पा रहियां सान इसली लोड सी की इस अण गैली वेलवी ते आँ दिता जावे एना ही गल्ला ने पगती लहर नू जनम दिता जिसने तरस दी ते विलक दी जनता नू कुझ शान्ती दिती इस पगती लहर दे वड़े प्रचारक रामा नूज जी होए हन वो ग्यारमी सदी दे अरंब विच होए सन रामा नूज दा जनम सन एकजार स्तारा इस्वी नू श्री पटम दखन विच होया जवान हुंदे ही ओ कंजी वहस याद प्रकाश कोलों में दान्त पणन चले गए थोड़े ही चर पिच ओ अपने उस्ताद तों अग्यवाद गए उस्ताद ने रामा नूज नूज नू कतल करन दी कोशिश किती पर ओ अपने पेंड ना से आए पेंड पोजदे ही उना शादी कीती ते गरस्ती जीवन बितान लगगे पर छेती ही मानुचाट हो गया ओ कारकाट छाटके श्री रंगम दे सांत परया नभी वाल टोड़ पए रा विच ही उना दा मेल एक साधू नाल होया कोजचिर बाद ओना दा मेल एक होर सांत गोश्टी पूर नाल होया जिसने एक शार्ते मंतर दिता कि वगव किसे नू नहीं दसनगे पर रामानुज ने परी संगत विच ओम नम्मु नारायन आके गोश्टी पूर नू हैरान कर दिता रामानुज ने विशिष्ट अद्वायत दी फिलोस्पी दी नी रखी शंकराचारिया जी दे अंग ब्रहम दे ख्याल नाल रामानुज जी ने संपती प्रगट ना किती आते दस्या के पक्ती द्वारा ए जीव आत्मा ओ सुवाईगरू नू मिल सकती है नाल ही उनाने शंकर दी माया वारा सिदा अतना मन्या स्वगों किया कि प्रबूदी शक्ती हर समय ही काम कर दी रहिंदी है उपनिश्टा दे इस ख्याल नाल उना संपती प्रगट किती कि ब्रहम वसतम ग्यानम अते अनातम है पाव ओ प्रथक जिंदा अते असीम है इसनू समझा उनली उनाने शरीर तो आत्मा दी उदारन लई जिमें आत्मा शरीर विच आके इसनू चलांदी है तीमें ओ ब्रामश रिष्टीनू चलांदा है पगती दे चार अंग दर्शाए शर्दा उपाशना उस्तती ते प्राथना उसनू पगती द्वारा पाया जा सकता है एही पगती मारग है शंकर दा ग्यान मारग है पगती लिए उना कोज पाती दसे जिना विच खान दी सोच अते वेदा दी दसे यागवी सी ऐसा संजम रखन लिए उना दा ख्याल सी के कर्मा दे बंदन विच्चो मनुख निकल जान्दा है अते सैकलद समाध्धी दिवस्ता प्राप्त हो जान्दी है रामा नुझ जीवन मुक्त विच यकी नहीं सन रख दे ओ सरीर्तों पिच्चों मुक्ती विदही मुक्ती ही संभव गिंदे सान ब्रामदा रूप विश्णू नुगिंदे सान ते विश्णू दे चोवी रूपां दी पूजा विच्चों एक दी पूजा ही पकती गिंदे सान बार्वी ते तेर्वी सदी विच मादव विशनु स्वामी वल्लब पिलाई लोका चारिया अते विदांत देसी का जे पगता ने इस मतदा रज के परचार किता इस विच कोई शक नहीं के कई पगत रामानु जिद्धी गालनाल इन बिन सहमत नहीं सन पर जोर सारे पगती उत्ते ही दिन दे सन इस पगती लेर दे के वड़ा गून एवी सी के इसने नहीं नीमी जाती वालयां शुद्रा नूमी बंदना तो आजाद किता अते रामानु जी ने खोल दिती के शुद्र वितार्मिक संभावा विच पाग लाए सकते हन अपनी संपरदा विच भी कई शुद्रा नून ने रलाया डाक्टर ताराचंद अपनी पुस्तक इन्फुल्वेंस ओफ इसलाम ओन इंडियन कल्चर विच जोर दिन्दा है के वैशनब बहुत हाउंद तक इसलाम नाल मिलदा जुलदा सी और उसदा ख्याल है के सलाम दे असर करके ही वैशनबी पागता ने एक वाईगरु पागती प्रापती ते गुरु पागती छूत चात नून निंदना हते कर्मा नून फोकट उते जोर दिता फर यते हासक कसवटी होते एक ख्याल पूरा नहीं उतर दा एक वाईगरु नुमनन दा ख्याल शंक्राचारिया ने बहुत पहला प्रचाया सी छूत चात दी निखेदी बुद तरम ने डटके किती सी अते समर्पन गुरु हवाले दा ख्याल भी पहला दिता जा चुका सी उत्री हिंदुस्तान विच सुदारक लहर पगत रामानद जी रामानद जी ने हिंदुस्तान दी पगती स्टेज उत्ते आउन नाल पगती लहर एक खास शकलतार्न कर गई डक्टर ताराचंद पगत रामानद नू दखन ते उत्तर दी पगती लहर विचकार बने आएक पोल कहिंदा है इस वी शक नहीं है के ओ भी रामानुज दे चेले सन पर उना समय नू मुख राके कई ख्याल नमे सिरियों पेश किते मैं कालफ इस बंद विच लिखदा है रामानद देता आर्मक असूल बहुत हाद तक रामानू जनाल मिल दे सन सिर्फ इतना फर्क है के सीता ते राम दी था लक्ष्मी ते नरायन आ गए अते रामानद ने चुले चौंके दे कार दी पबंदी नू खत्म कर दीता रामानद दे कुझ मोटे असूल रामानद ने अपनी संपर्दा विच हर जाती दे मुनुखानू शामिल केता कई मुसल्मान भी उस दी संपर्दा विच शामिल होई उसने बाहर ले पे इखानू निंदे आते वाईगरू नू मिलन दारस्ता एक ही दस्या के उस्दा नाम जपया जाए नाम जपनल प्रमात्म मिल जावेगा निस्तारा शब्द ने करना है गुर का शब्द काटा है कोट कर्म होई बिरक्त बनारसी रहिंदा रामा नंद गुसाईदा जिकर पाई गुर्दास जीने किता है आप जीदा जनम तेना सो अठानवे इस्वीनू पिंड मान कोट दखन विच होया सी चरदी जवाननी विच बनारसी आगय सन जाद दे जरूर ब्रामन सन पर कदे जाद दा अभिमान ना किता इना कोलों ही सिख्या दिख्या कबीर जी रविदास जी बेनी जी थे पईपा जी नहीं लई सी ओ क्या करदे सन की किद्रे जान दी लोड नहीं हिर्दे कार विच ही मौज बन सकती है कत जाईये रे कारला गो रंग रामा नंदा ये परचार वकत दी लोड सी इस परचार नुचंगा असर पाया तितारा चद लिखदा है एह यकीन करन विच कोई रुकावट नहीं के सिलाम दे बाद दी ही रामा नंदा दर्म वदेरे भैलेा दूजे लफजां विच उसदा पाव है के इसलाम नुच सिदे परचार ने रुकिया पर कोई बहुती कामिया भी ना हुई क्योंकि मकमल तोर उसदा तर्म कोई चाप लोकाउं ते ना चड़ सकिया मुसल्मान ते हिंद्वा विच पाड़ा कटाया ना जा सकिया बल्कि वद्दा ही गया पगत कबीर जी पगत कबीर जी रामा नंदे अपदेशां तो परवावेत हुए आखे जा सकदे हन कबीर जी दी बाणी इतनी सर्व सांजी है के हर मजब हर फिरकेते हर जाती दा मनुख पड़ के अननद मानदा है मैं कालफ कबीर जी दी बाणी दी महतता लिख दे हुए कहिंदा है कबीर ने ऐसी बाणी लिखी है जिसनू हर जाती दे लोकापना सकदे हन आते जे प्रचार किता जाए ताम मनुखा दियां पीडा दा हल पगत कभीर दी बानी बन सकती है कभीर वाईगरु दे नाम नूही सावत उत्तम समझदा सी आते इतने जजबे विच उचारदा सी जे सविच होर सारे पे एकते चूत चाता डुब जान दियां सन गुरारजन देव जी ने कभीर दे आयो एक रंग लिख के सतका रहा है अधे पगतां दी बानी गुरु गरंसाय विच दर्ज कर दियां पहली थां दिती है कभीर जी दे जनम बारे पकी तारिख ता पता ता नहीं लग सकेया फिर वी बहुत इतिहास कारां चोदा सो स्तान में नीयत कर दे हन एक मुसल्मान जुलाहे अली और फनीरू देकर कांशी विच कभीर जी दा जनम होया काफी देर पाठकन उपरांत रामानन्द दर्शन हुए रामानन्द जी उसमें कांशी विच परचार कर रहे सन एक गवाही सानु इस तरह मिल दी है के रामानन्द ने ही कभीर जीनु सबावगी राम नाम दा अपदेश दिता पैरी टुम्ब उठाल लेया बोलो हो राम सिख समझाई राम नाम जपन दा अपदेश लेके कभीर जीने परचार करना शुरू किता मोहिसन फानी लिखदा है कभीर था था गया पर शांती ना मिली आखर किसे उसनु रामानन्दी दस पाई कभीर जी आप भी इस गाल्दा जिकर करते हन कभीर जी जीदी सारी बानी तो एही अनबब हुंदा के ओ नाम पग्ती दब देश हर एकनू देना चाऊंदे सन आत्मा अमर है वल उनना लोकां दते आन दिवाया पर कभीर जीदी परसिद्धी होर कारना करके हुई ओ पहले ओ सुदारक सन जीना करड़े तो करड़ा लफजां विच हिंदू समाज दीन खेदी ते सलाम मत दिया कुरितिया दसीया हिंदूआ दे राख्या नूता इत्थों ता काख्या जो तू ब्रह्मन ब्रह्मनी जाया तो आन बाट काहे नहीं आया तुम कत ब्रह्मन हम कत सूद हम कत लोहू तुम कत दूद फिर पे खांदी तां खुब भी हास खुब हासी उड़ाई ते करने लफजा मिच नेंद दे होया अब फरमाया गज साड़े तै तो तिया तेहरे पायन तग वाहिगुरुजी का खाल सा वाहिगुरुजी की फते